राजन कुमार जिने भारत के चारली चैपलीन के नाम से जाना जाता है जो श्रीनगर से कन्या कुमारी तक मद्दाता जागरुपता अभ्यान चला रहे हैं वोट के साथ साथ चुनाव के महत को लेकर राजन कुमार चारली चैपलीन के हाथ से अंदाज में अलग-अलग पोस्ट देते हुए लोगों को मतदान के प्रती जागरुक कर रहे हैं राजन कुमार को लोग भारत के चारली चैपलीन के रूप में जानते हैं वह कश्मीर से कन्या कुमारी की यात्रा पर निकले हैं उनका मकसद बेहक खास है वह चुनाव के ब्रैंड अमबेस्टर है और लोगों को मतदान की प्रती जागरुक करने निकले हैं जिसके चलते उन्हें चारली चैपलीन के गेटप में श्री नगर में घूमते हुए देखा गया जहां उन्होंने सानी लोगों में मतदान को लेकर जागरुकता बढ़ाई महिराजन कुमार ने कहा कि मैं यहां चुनायों के ब्रैंड अमबेस्डर के रूप में हूँ जो हमारे इंटरनेशनल कमेडियन है और उनके लिगेसी को मैं पिछले 24 साल से मेंटेन कर रहा हूँ तो उस बच्चे के रिक्विस्ट पे मैंने आज इस लुक को यहां लिया और सड़नी मेरे जहन में आया कि मैं कश्मीर में हूँ, दुनिया के स्वर्ग में हूँ, यहां भी चुनाओ है जनरल इलेक्शन है तो ऐसे में हमारी मॉरल ड्यूटी बनती है कि हम तमाम लोगों आवाम से यह अपील करें कि आप अपना वोट जरूर करें पहले मतदान फिर जलपान जी, तो यह कश्मीर से हमारा सफर शुरू हो गया है, जो कि कन्या कुमारी स्वामी वेकानन्द मेमोरियल रॉक पे खत्म होने वाली है बतादे कि जम्मू कश्मीर और लद्दाक में धारा 370 हटने के बाद पहली बार लोगसभा चुनाओ हो रहे हैं यहां लोगसभा की 6 सीटे हैं, यहां चुनाओ पाथ चर्णों में हो रहे हैं जहां 2019 के आम चुनाओ में जम्मू कश्मीर की 6 सीटों में से 3 पर भाजपा को जीत मिली थी और 3 सीट पर नैशनल कॉन्फरेंस को जीत मिली थी ब्यूर रिपोर्ट इंडिया पब्लिक खबर फिलाल के इस खबर में बस इतना ही देश और दुनिया की ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्क्राइब करें और बने रहें इंडिया पब्लिक खबर के साथ झाल झाल